तो आज हम बात करेंगे नव वर्ष 2022 जो है बहुत ही जल्द आगमन होने वाला है। इस वर्ष में क्या कुछ खास नया होने वाला है, ये हर व्यक्ति जो है जानने के लिए उत्साहित है, क्योंकि लास्ट कुछ सालों में अगर देखा गया या 2020 की बात करें, 21 की बात करें या फिर 19 के अंत की क्यों ना बात करें, तो कहीं ना कहीं लोगों ने अलग-अलग तरह की चुनौतियों का सामना किया। और इसके साथ ही साथ अब नव वर्ष का आगमन होने वाला है, यानी 2022 शुक्र का साल। अगर देखा जाए तो ये साल जो है शुक्र का है। अंक शास्त्र के अनुसार अगर बात करें, इस साल को अगर जोड़ के देखें तो ये बनता है छह नंबर। छह नंबर जो होता है ये शुक्र का माना जाता है। तो क्या कुछ लेके आने वाला है ये 2022, हर एक व्यक्ति जानने के लिए उत्साहित है। तो इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे आपके राशिफल की, यानी टारो कार्ड से हम जानेंगे कि वृषभ राशि वालों का आने वाला 2022 कैसा रहेगा, आपके लिए क्या लकी रहेगा, क्या लक लेकर के आएगा, और साथ साथ ही साथ जानेंगे कि love relationship, health, finance, career आप लोगों का 2022 में कैसा रहेगा। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे केवल वृषभ राशि के जातकों की, यानी टॉरस की। तो टॉरस की अगर हम बात करें, कार्ड्स अगर हम टॉरस के देखें तो कार्ड्स आ रहे हैं three of swords, ten of swords और इसके साथ साथ द सन कार्ड आ रहा है और डेथ कार्ड आ रहा है। तो अगर देखा जाए ये वर्ष जो है आपके लिए मिला जुला रहेगा। जहां पर अगर देखा जाए आपको तरक्की मिलेगी, आपके करियर में नई अपॉर्चुनिटीज आएंगी, वहीं पे कुछ चीजें जो है खत्म भी होंगी। अब डेथ कार्ड आने का मतलब ये नहीं है, लोग इस चीज को सुन करके बहुत ज्यादा घबरा जाते हैं। डेथ कार्ड जो शो करता है वो ये शो करता है कि आपकी एक तरह से नई चीजों की शुरुआत होगी। तो वहीं पे ये 2022 जो वृषभ राशि वालों के लिए रहेगा, काफी कुछ चीजें जो हैं आपकी पुरानी खत्म होंगी, वहीं पे आपको न्यू अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी और करियर में भी आपके नए तरह का, एक अलग तरह का बदलाव आप लोगों को देखने को मिलेगा। मगर अगर देखा जाए लव रिलेशनशिप में आपको सावधान रहने की जरूरत है, क्योंकि कहीं ना कहीं कोई व्यक्ति जो आपके बहुत ही नजदीक हो या फिर आपके रिलेशनशिप में पार्टनर ही क्यों ना हो, आपका दिल तोड़ सकता है। तो कहीं ना कहीं रिलेशनशिप जो है खत्म हो सकती है, मगर रिलेशनशिप में भी अगर देखा जाए तो आपको एक नई अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, कोई नया व्यक्ति आपके जीवन में आगमन कर सकता है। इसके अलावा अगर हम बात करें आपके फाइनेंस की, फाइनेंशियल पोजीशन का आपको बहुत ज्यादा ध्यान रखने की आवश्यकता है। खर्च जो है अनावश्यक हो सकते हैं, खर्च ज्यादा ना हो इस चीज का ध्यान रख करके चले, अपने खर्चे पे नियंत्रण बनाए रखें। वहीं पे माता या माता जैसी किसी महिला का स्वास्थ्य गड़बड़ा सकता है, तो इसीलिए अपनी माता या माता जैसी कोई आपके प्रिय अगर महिला है तो उनका ध्यान रख करके चले। अब बात करते हैं आपके हेल्थ की। हेल्थ की बात करके चले तो आपके लिए जो कार्ड्स आ रहे हैं ये आ रहे हैं नाइट ऑफ कप्स और इसके साथ ही साथ टेन ऑफ वॉन्ड्स। तो ये जो कार्ड आ रहे हैं कहीं ना कहीं ये शो करते हैं कि आप लोगों को इस समय पे स्वास्थ्य का ध्यान रखने की बहुत अधिक आवश्यकता है, क्योंकि अगर देखा जाए तो इस दौरान जो है आपको अपने स्वास्थ्य पे काफी हद तक मेहनत करने की जरूरत है, नहीं तो आपका स्वास्थ्य जो है गड़बड़ा सकता है। एफर्ट्स लगाने की जरूरत है अपने स्वास्थ्य को लेकर के। अगर छोटी मोटी चीजों को नजरअंदाज करेंगे तो आने वाले समय में ये बड़ी परेशानी बन सकती है, इसलिए स्वास्थ्य में बिल्कुल भी किसी भी चीज को नजरअंदाज ना करें। वहीं पे अगर आपके करियर की बात करें, करियर में अगर हम बात करें तो आपके लिए द चैरियट कार्ड आ रहा है, जो कि बहुत ही खूबसूरत कार्ड है। करियर में ग्रोथ मिलेगी, नई अपॉर्चुनिटी मिलेगी, तरक्की मिलेगी और जो लोग नौकरी पहले से ही ढूंढ रहे हैं उन लोगों को नौकरी मिलेगी। तो कहीं ना कहीं देखा जाए करियर के लिहाज से ये वर्ष जो है 2022 आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। अब वहीं पे अगर हम बात करें आप लोगों का पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, तो पारिवारिक जीवन के लिए कार्ड बहुत बढ़िया आ रहा है। कार्ड आ रहा है टेन ऑफ कप्स का और इसके साथ साथ पेज ऑफ कप्स का कार्ड आ रहा है। ये कार्ड शो करते हैं कि लाइफ में, अब परिवार में अगर कोई ना कोई दिक्कत आ रही थी, लाइफ में कोई दिक्कत आ रही थी, तो परिवार के सदस्य आपका पूरा पूरा सपोर्ट करेंगे, आपके साथ रहेंगे। और अगर देखा जाए तो जो विवाद पहले हो चुके थे वो अब समाप्त होंगे, यानी शत्रुता समाप्त होकर के अब मित्रता बढ़ेगी और वहीं पे पारिवारिक जीवन जो है काफी हद तक अच्छा चलेगा, मिसअंडरस्टैंडिंग्स जो है खत्म होंगी। तो ओवरऑल अगर हम इस साल की बात करें 2022 की वृषभ राशि के जातकों के लिए, तो काफी हद तक अच्छा रहेगा, मिला जुला साल रहेगा। थोड़ी चीजों का ध्यान रखने की आवश्यकता है, धन पे खर्चा जरा आप ध्यान रख करके चले कि खर्चा अधिक ना हो, इसके साथ साथ अपने स्वास्थ्य का ध्यान रख करके चले। बात करते हैं आपके लकी टिप्स की, तो आप लोगों को इस वर्ष दूध, चीनी, चावल इन सब चीजों का दान करना है ताकि आपका जीवन जो है काफी हद तक अच्छी तरह से चले। और साथ साथ आप लोगों को कोशिश कीजिएगा कि आप माता लक्ष्मी को इत्र जरूर चढ़ाएं गुलाब का। ऐसा करने से आपके सभी बिगड़े काम जो हैं बन जाएंगे। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। आपका आने वाला नव वर्ष बहुत ही मंगलमयी हो, ऐसी हमारी मनोकामना है। फिलहाल के लिए आप सभी दर्शकों से लूंगी इजाजत।